एकाइज गुड मॉर्निंग जैश्री राम जैदातारी साहब वेलकम तू माइड निव लॉग तो भी सुने के मजरे साढ़े साथ और मैं उच्चुका हूं तैयार हो चुका हूं तो भी ब्रिकपास्ट करते हैं अज ब्रिकपास्ट में है दूद और कड़करी रोटी तो ना बास्ता बास्ता करते हैं और फिर गाड़ी उचाते वर चलते हैं साफ़ बंदे के लिए प्रिकपास्ट करते हैं अब तो गाई जब भारात निकल शुकी है अभी रास्ता क्लियर है तो अभी बाइक उठाते हैं और चलते हैं जय हम भी जय हम बे चालो ही नहीं और आज तो रुमाल गुमाल बाढ़ दिया है और साफ़े भी इंठा दिये तो भी बाइक कोल्ड स्टार्ट होती है उसके बाद चलते हैं और पर तो गाईज अपने डेस्टिनेशन पर पहुच चुका हूं मैं तो यह रहे साफ़े और चलते हैं बाढ़ने के लिए तो गाईज साफ़ा बानके आ चुका हूं कौन का स्टोरेड फुल हो चुका है इसलिए मुझे वीडियो डिलिट करके ब्लॉक बनाना पड़ता है तो गाईज घर पहुच चुका हूं मैं और उज्वल सिंग ने खाना खाया अभी देखे ऐसे कोई खाना खाता है गया खान खाना खाता है ये तो गाईज अभी हम जा रहे हैं और इसमें साफा ले लिया है तो शुबह मेरा साफा का ओडर यह तो यह साथ में ले जाते हैं तो सुबह साफ़ा बनने जाएंगे अभी फिलाल चंटे हैं गाड़ी उठा ते लएवां पहुंच चुके हम और अभी सामा पापा और यूरा सिंग मसाला चेक कर रहे हैं तो गाइच कल रखा है गाजर का अलवा तो यह हम गाजर दो रहे हैं गाजर का अलवा बना रहे हैं गाजर का अलवा बनाएंगे तो इसको दोएंगे और उसके बाद यह पीछे गाड़ी पड़ी को तो उसमें डालके ले जाएंगे मसीन में फिर इसका कचुमबर बनाएंगे और फिर उसका कल बनाएंगे हम अलवा और इधर इधर भी गाजर द टारे गाजर को पीच्वाने के लिए गाजर का कचुमबर बनाएंगे और उसका घल्वा बनाएंगे कल तो अब अभी मसीन यहां है तो अभी गाजर ले जाते हैं अंदर अभी में तो गाजर का काम हो चुका है तो अभी गाड़ी में डालते हैं और चलते हैं हमारे वर्डर पर केट्रस का वर्डर चल रहे हैं अभी कट्टा अंदर डाल देते हैं तो सब कट्टे अभी अंदर डाल देते हैं और डाल भी पीछवने रखी है वहाँ तो अभी रास्ते में वह भी ले लेंगे और उसके बात चलते हैं चैट्रस को ओडर में पूरा मंदीर था पूरा मंदीर था यहां और इसके पीछे वो सेवा करते हुए सब रहते तो उन्होंने मशीन लाब दी तो बड़ आलू की कात्री गाजर की कात्री ऐसे करके देते उनके पास मशीन है अब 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 ना था है मशीन है तो फटा-फट काम हो जाता है बाकि ऐसे मेनूल ही तो काफी टाइम लगता है तो गाइस के ओडर में पहुच चुके हैं अभी मिठाई का काम चालो करेंगे तो इस कड़ाई में पढ़ाएंगे मिठाई और गाजर वाजर सब आप देंगे इसमें तपले में और मॉर्णिंग में बनाएंगे गाजर का अलवा और अभी तो शिर्फ मिठाई बना लिए गाईज अभी आया है मिठाई का दूद तो अभी दूद गरम कर रहा हूं मैं इधर और यहां और यहां मिठाई भी चालू कर दिये और इसमें गाजर को बॉइल करने रखाएं औ और अमारे महिस भाइचों के कॉफी बनें के लिए कि कॉफी बनेगी या आभी यह दूद गरम करेंगे उसके बाद कॉफी बना देंगे तो सबका कॉफी और छाय का टाइम हो चुका है कि तुद्य अभी बन रही है कड़ी और वहां सामने बन रहे है रोटी बन रहे हैं और ही हहां कड़ी और वहां सामने मिठाय का काम भी चले है कि उमारे काको बना रहा है कड़ी तो गाजर को बहिल कर दिया है और इसका भी पानी निकाल रहे हैं कॉटन के कपड़े में बांदिया है तब इकल इसका गाजर का अलवा बनाएंगे हम मेरे वाजन से सब पानी इसका निकल जाएगा गरम है इसलिए मैंने चपन पहले है अपने को कि अपने को सिर्फ पाणी निकालना है अपना सिर्फ पाणी निकालने का हुआ तो अब हम चास्थ मी बनाएंगेawanाझा प्त्यार हो चुगा है अब शिर्फ चास्थ मी बनानी और अंडल डालनी है करने का टाइम हो चुका है तो कड़ी ग्रोटी और साथ में चटनी बनाई अभी खाना का लेता है तो गाई अभी मैं जा रहा हूं गर क्योंकि अर्जंट मुझे साफा बानने का ओर्डर आया है तो अभी बाइक उठाते हैं और चलते हैं फटा पट गर और फिर सुबह आएं तो गाईड मफलर बांद के तैयार हो चुका हूं मैं तो हमें बाइक उठाते हैं और चलते हैं फटा बट तो यह रही अपनी बाइक और यह पड़ा रस्ता चलो भी फटा बट गर को अजय बाइक तो बाइक उगाण सुबहां तो यह रही अचा लुट बाइक इन यह रत वाण वगाण सब्सा प्राइक प्राछ बाइक प्राइक तो गाइस गर पहुंच चुका हूँ फिलाल इस व्लोग को एंड करता हूँ आई होब मेरा व्लोग आपको अच्छा लगा हो और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजे मिल रहे हैं दिनेक्स व्लोग में थैंक्यू सुमच वाचिंग